Problem number 10.13 problem ये है कि अगर आपके पास एक पार्टिकल एक्स वाई प्लेन में आ, एक सर्कल में मूव कर रहा है और सर्कल के रेडियस है ए, इनिशियली पार्टिकल है ज़ीरो ए कोऑर्डिनेट पे, ए ज़ीरो कोऑर्डिनेट पे, एक्स कोऑर्डिनेट उसका ए है और वाई कोऑर्डिनेट उसका ज़ीरो है। और हमसे ये पूछा गया है कि अगर ये सर्कल में मूव कर रहा है चार्ज जिसके ऊपर पार्टिकल जिसके ऊपर चार्ज है क्यू, तो उसकी वजह से जेड एक्सिस पे पोटेंशियल क्या होगा, ठीक है। तो हमें तो पहले ट्रेजेक्ट्री चाहिए कि किसी भी गिवन टाइम पे आपके पास पार्टिकल को लोकेट कैसे किया जा सकता है। तो वो मैं यहाँ पे स्मॉल are से कर रहा हूँ क्योंकि ओमेगा यहाँ पे हम एंगुलर फ्रिक्वेंसी के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो स्मॉल are हमें किसी भी टाइम के लिए बता रहा है कि पार्टिकल सर्कल पे कहाँ, चार्ज सर्कल पे कहाँ पे मौजूद है। नेक्स्ट स्टेप हमें हमारे पास कि हमें चाहिए आ, होगा वेलोसिटी भी चाहिए होगी क्योंकि हमें वेक्टर पोटेंशियल भी कैलकुलेट करना है। तो इसका सिर्फ आप डेरिवेटिव ले लोगे तो आपके पास आ जाएगी वेलोसिटी। तो अब हमारे पास रिक्वायरमेंट्स हैं पोटेंशियल की, स्केलर पोटेंशियल। स्केलर पोटेंशियल में हमें चाहिए कैलीग्राफिक are, ठीक है। और मेनली हमने R calligraphic R unit vector dot V हमने एवेल्युएट करना है। तो पहले आर देख लें। आर हमारे पास ये है, एक वेक्टर देखें, ये ये है फील्ड पॉइंट जहाँ पे हमने ओरिजिन हमारा ये है, तो ए हम अब फील्ड पॉइंट हमारे पास रहा जेड, ठीक है, जेड यूनिट वेक्टर की, और माइनस ये सोर्स पॉइंट है, सॉरी ये ये जो है ये सोर्स पॉइंट, ठीक है, ये आर है, ये आर हमें बता रहा है। तो बाय वेक्टर एडिशन हमारे पास आ गया calligraphic R is equal to ये फील्ड पॉइंट माइनस ये सोर्स पॉइंट माइनस ये वाला minus A into cos omega T R, और ये पर रिटार्डेड टाइम पे हमें चाहिए T R X plus sine omega T R Y. तो आर स्क्वायर हमारे पास कैलीग्राफ are square, आप इसकी मैग्नीट्यूड कैलकुलेट कर सकते हैं, देख सकते हैं। आप इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो आपके पास सिर्फ यहाँ से ए स्क्वायर आ जाएगा। तो calligraphic R square is equal to Z square plus A square, और अगर आप इसका स्क्वायर रूट ले लो तो आपके पास आ गई इसकी magnitude R calligraphic R is equal to square root Z square plus A square. तो जैसे मैंने आपको बताया था कि हमें ये डॉट प्रोडक्ट चाहिए होगा calligraphic R unit vector dot V के दरमियान में। तो यूनिट वेक्टर को मैं लिख लिया वेक्टर की फॉर्म में, calligraphic R vector divide by its magnitude और डॉट है वी के साथ। तो ये वी मेरे पास यहाँ से आ गया और आर ये। आप इन दोनों को आ, जब आप इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट लोगे तो आपके पास ये जीरो आएगा। आपको यहाँ से ही पता है कि जो पोजीशन वेक्टर आपके पास जो आर है और जो वेलोसिटी वेक्टर है वो एक दूसरे के यहाँ पे परपेंडिकुलर। लेकिन आपको अगर नहीं भी यहाँ पे ज्योमेट्रिकली अंदाज़ा होता, लेकिन आप अंदाज़ा होता तो फिर भी आप इसका डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो आप देखेंगे कि ये एग्जैक्टली आपके पास ज़ीरो आ गया, ठीक है।
क्योंकि आप यहाँ पे देखें ये टर्म इसको मल्टीप्लाई करें और दूसरी ये टर्म मल्टीप्लाई करें तो ये दोनों सेम टर्म बन जाएगी, लेकिन एक माइनस में और दूसरी प्लस में है, तो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे। तो R hat dot V is equal to zero आ गया। तो ये जो डिनोमिनेटर में टर्म थी पोटेंशियल के one minus R dot V over C, वो हमारे पास इक्वल टू हो गई वन के, ठीक है, वन माइनस ज़ीरो। तो अब आप पोटेंशियल का फार्मूला सिर्फ ये रह गया हमारे पास। तो पोटेंशियल का फार्मूला क्या है, one over four pi epsilon naught Q over calligraphic R. तो कैलीग्राफिक आर ये है कि जो डिनोमिनेटर में टर्म थी ना, हमने उसको इस तरह से लिखा है, डिनोमिनेटर में टर्म थी ये आर, जो हमने लिखा है जैसे R into one minus calligraphic R, R hat dot V divide by C, ठीक है। तो ये वाली टर्म क्या वन बन गई, बाकी रह गया था कैलीग्राफिक आर, तो इसकी जगह पे ये पोटें-, ये, ये वैल्यू आ गई। So potential at z coordinate z axis with respect to time is equal to 1 over 4 pi epsilon naught q over z square plus a square square root. तो अब आते हैं वेक्टर पोटेंशियल की। तो वेक्टर पोटेंशियल के लिए आप, आ, फार्मूला वही लोगे, उसमें आपके पास v यूज हो रहा है, वेलोसिटी आ रही है, और वेलोसिटी की आप वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो कि वेलोसिटी की वैल्यू रही है, ये वैल्यू पुट करने के बाद आपके पास आ जाएगा वेक्टर पोटेंशियल। और याद रहे कि रिटार्डेड टाइम हमें यहाँ से मिल रहा है T I equal to T minus calligraphic R over C, ठीक है, कैलीग्राफिक आर इस केस में है square root Z square plus A square.